फ्रेंड्स, आज जो story मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसका शीर्षक है समस्या का दूसरा पहलू। पिताजी कोई किताब पढ़ने में व्यस्त थे, पर उनका बेटा बार बार आता और उल्टे सीधे सवाल पूछकर उन्हें डिस्टर्ब करता। पिता के समझाने और डांटने का भी उस पर कोई असर नहीं पड़ता। तब उन्होंने सोचा कि अगर बच्चे को किसी काम में उलझा दिया जाए तो बात बन सकती है। उन्होंने पास ही पड़ी एक पुरानी किताब उठाई और उसके पन्ने पलटने लगे। तभी उन्हें विश्व का मानचित्र छपा दिखा। उन्होंने तेजी से वो पेज फाड़ा और बच्चे को बुलाया, देखो ये वर्ल्ड मैप है, अब मैं इसके कई पार्ट्स काट कर देता हूँ, तुम्हें इन टुकड़ों को फिर से जोड़कर वर्ल्ड मैप में तैयार करना होगा। और ऐसा कहते हुए उन्होंने ये काम बेटे को दे दिया। बेटा तुरंत मैप बनाने में लग गया और पिता यह सोचकर खुश होने लगे कि अब वो आराम से दो तीन घंटे किताब पढ़ सकेंगे। लेकिन ये क्या, अभी तो सिर्फ पांच ही मिनट बीते थे कि बेटा दौड़ता हुआ आया और बोला, ये देखिए पिताजी, मैंने मैप तैयार कर लिया है। पिताजी ने आश्चर्य से देखा, मैप बिल्कुल सही था, तुमने इतनी जल्दी मैप कैसे जोड़ दिया, ये तो बहुत ही मुश्किल काम था। बेटे ने कहा, पापा ये तो बिल्कुल आसान था, आपने जो पेज दिया था उसके पिछले हिस्से में एक कार्टून बना था, मैंने बस वो कार्टून कंप्लीट कर दिया और मैप अपने आप ही तैयार हो गया। और ऐसा कहते हुए वो बाहर खेलने के लिए भाग गया और पिताजी सोचते रह गए। तो फ्रेंड्स, कई बार लाइफ की प्रॉब्लम्स भी ऐसी ही होती है, सामने से देखने पर वो बड़ी भारी भरकम लगती है, मानो उससे निकल पाना असंभव हो, लेकिन जब हम उसका दूसरा पहलू देखते हैं तो वही प्रॉब्लम आसान बन जाती है। इसलिए जब कभी आपके सामने कोई समस्या आए तो उसे सिर्फ एक नजरिए से देखने की बजाय अलग-अलग दृष्टिकोण से देखिए, क्या पता वो बिल्कुल आसान बन जाए। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आपको आज की story भी जरूर पसंद आई होगी। यदि हाँ, comment करके जरूर बताएं और इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। Thank you.